हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। सबसे पहले तो मैं आपसे माफ़ी चाहती हूँ कि मैं डेली आपके लिए वीडियोस नहीं डाल पा रही हूँ, बट मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगी कि मैं आपके लिए डेली वीडियोस डाल पाऊँ। पिछली वीडियो में मैंने आपको 4 tucks blouse की ड्राफ्टिंग करना बताया था। अगर आपने हमारी वो वीडियो नहीं देखी है तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको उसे कटिंग करना बताऊंगी। उसी ड्राफ्टिंग से हमें इसे कटिंग करना है। ये हमने हमारे ब्लाउज़ के अस्तर को डबल फोल्ड पर रखा हुआ है और इस तरह से हमने हमारे ड्राफ्टिंग को रखा है। बैक साइड को हमें फोल्ड वाली साइड में जमाना है और इस तरह से हमें फ्रंट साइड को यहाँ साइड में रखना है और साइड में जो जगह बच रही है वहाँ पर हम बेल्ट को लगा देंगे। इस तरह से हम नीचे देख लेंगे। हमारी स्लीव्स की भी कटिंग हमें नीचे रखनी है। इसके लिए हमने एक मीटर फैब्रिक लिया हुआ है। इस तरह से हमें हमारी ड्राफ्टिंग को फैब्रिक पर जमाना है। इसके बाद में हमें इसे चौक से ट्रेस कर लेना है। हम हमारे सारी ड्राफ्टिंग की मार्किंग कर लेंगे। ये हमने हमारे बैक पार्ट को ट्रेस कर लिया है। अब हम इस तरह से फ्रंट पार्ट को पहले रख कर देख लेंगे, उसके बाद हम पहले बेल्ट की मार्किंग कर लेंगे। ये हमारे बेल्ट की मार्किंग भी कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद हमें फ्रंट पार्ट को ट्रेस करना है। हमें बिल्कुल पास में ही मार्किंग करनी है, ज़्यादा दूरी से हमें इसे मार्क नहीं करना है। इस तरह से हमें पूरे फ्रंट पार्ट की मार्किंग कर लेनी है। इसके बाद हम यहाँ पर स्लीव्स की मार्किंग करेंगे। इस तरह से हम यहाँ से स्केल की हेल्प से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। इसके बाद हमें इसकी मार्किंग कर लेनी है। स्लीव में हमें थोड़ा सा जॉइंट लगाना पड़ेगा। ये हमारी पूरी मार्किंग कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इसे कटिंग करेंगे। अब हमने जो भी मार्किंग की हुई है उन सभी को हम कट कर लेते हैं। साइड में से जॉइंट को भी हम कट कर लेंगे। हमने अपने सभी पार्ट्स को कट कर लिया है। अब हमें इसे मेन फैब्रिक पर कट करना है। सबसे पहले हम मेन फैब्रिक को डबल फोल्ड में रखकर अच्छी तरह से जमा लेंगे। इस तरह से डबल फोल्ड में रखने के बाद हमें हमारे अस्तर के फैब्रिक को इसके ऊपर रखना है। इस तरह से बैक पार्ट को हमें फोल्ड साइड पर रखना है। के बाद में फ्रंट साइड को हमें इस तरह से उल्टा करते हुए रखना है।
अब पहले हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। आप इसे कैसे भी कट कर सकते हैं। जब हम इसे अस्तर के साथ जोड़ेंगे तब एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम कट कर देंगे, इसीलिए आपको इसे ज़्यादा ध्यान से कट करने की ज़रूरत नहीं है। आप किसी भी तरह से इसे काट कर बस अलग कर लीजिए। मेन फैब्रिक को हम अस्तर से थोड़ा सा बढ़ता हुआ ही कट करेंगे ताकि हमें स्टिच करते समय कोई प्रॉब्लम ना हो। इस तरीके से हमें हमारे फ्रंट और बैक पार्ट को कटिंग करके कंप्लीट कर लेना है। अब ये हमारा बैक और फ्रंट पार्ट कटिंग हो चुका है, इन्हें हम साइड में रखते हैं। हमें इन्हें अच्छी तरह से जमाते हुए रख देना है ताकि बाद में इसमें सल ना पड़े, नहीं तो हमें इसमें प्रेस लगाने की ज़रूरत पड़ेगी। अब ये बचे हुए फैब्रिक में से हम बेल्ट की कटिंग करेंगे। हमारे अस्तर के फैब्रिक को हम इस तरह से रखते हुए बेल्ट को भी कट कर लेते हैं। अब ये हमारा बेल्ट भी कट हो चुका है, इसे भी हम साइड में रखते हैं। अब हमें हमारी स्लीव्स की कटिंग करनी है। जो हमारा फैब्रिक बचा है अब हम उसे डबल फोल्ड पर रखेंगे। ये हमारा जो प्रिंट वाला साइड है स्लीव्स में हमें लेना है। अब इस तरह से हमें अस्तर वाले फैब्रिक को इसके ऊपर रखकर कटिंग कर लेना है। हमारे मेन फैब्रिक में भी हमें जॉइंट लगाने हैं और अस्तर पार्ट में भी हमें जॉइंट लगाना होगा। इसी तरह से हमने स्लीव्स को भी अच्छी तरह से कटिंग कर कर तैयार कर लिया है। साइड में से ये जो जॉइंट है इसे भी हम कट कर लेते हैं। ये बिल्कुल परफेक्ट फिटिंग के साथ आपका ब्लाउज़ बनकर तैयार होगा। आप एक बार इस तरीके से ब्लाउज़ की कटिंग और stitching कर कर ज़रूर देखिएगा। अब हम हमारी स्लीव्स के लिए जो जॉइंट है उन्हें कट करेंगे। इस तरीके से हमने स्लीव्स को रखा हुआ है और चार पीसेस हमने कट करके ले लिए हैं। हमें दोनों स्लीव्स में दोनों साइड में जॉइंट लगाना है, इसलिए हमें चार पीस स्क्वायर शेप में साइज़ के हिसाब से कट करके ले लेना है। इसी तरह से हम मेन फैब्रिक के भी जॉइंट्स को कट कर लेंगे। फोर पीस हमें इसके लिए भी कट करना है। इस वीडियो में मैंने आपको जो भी स्टेप्स बताई हैं आपको बस उन्हें फॉलो करना है और उसी तरीके से आपको भी कटिंग और stitching करना है। अब ये हमारा ब्लाउज़ पूरी तरह से कट हो चुका है। अगर आप stitching में इंटरेस्टेड हैं और अगर आप बेसिक से stitching सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको वीडियो हमारी पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी stitching करेंगे। Thanks for watching.